हेलो फ्रेंड्स, evs पेडागॉजी के सीरीज का ये पहला वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे evs के पेडागॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में तथा इसके साथ ही हम कुछ की वर्ड्स को भी समझेंगे कि एग्जाम में हम कैसे पेडागॉजी के क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सके। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन कौन सा है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके द्वारा पर्यावरण शिक्षण के उद्देश्यों का अनुसरण नहीं होता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, प्राकृतिक विभिन्नता एवं उनके कारणों को बताना, ये तो आपका सही है। ऑप्शन नंबर दूसरा है आधारभूत प्रत्यय और सिद्धांतों को रटकर, यहाँ ट रहेगा, रटकर याद करना। तो देखिए हम जानते हैं कि जब भी बच्चों को रटकर याद करवाने वाली बात होती है तो वो ऑप्शन हमेशा गलत होता है। तो यहाँ रटकर याद करने वाली बात है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर टू सही हो गया, ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, पर्यावरण शिक्षण महत्वपूर्ण है क्योंकि, ऑप्शन है यह नागरिक चेतना को बढ़ाता है, पर्यावरण एवं मानव क्रियाओं के अंतः संबंध को दर्शाता है, बच्चों में उसके परिवेश के विषय में समझ विकसित करता है, उपरोक्त सभी। तो देखिए जो पर्यावरण जो शिक्षण होता है उसका जो उद्देश्य होता है वो चेतना बढ़ाना भी होता है, और क्या होता है मानव के अंतः संबंध को भी दर्शाता है यह, और बच्चों के समझ को भी विकसित करता है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो गया, उपरोक्त सभी आंसर जो है वो सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं, कक्षा कक्ष में शिक्षार्थियों से प्रश्न पूछने से उनमें, ऑप्शन है अवलोकन कौशल का विकास होता है, दूसरा है चिंतन कौशल का विकास होता है, तीसरा है वर्गीकरण कौशल का विकास होता है, चौथा है संवेदनशीलता का विकास होता है। तो देखिए अगर प्रश्न पूछते हैं हम किसी बच्चे से तो उसके चिंतन कौशल का विकास होता है, और बच्चा अगर कुछ भी देखकर सीखता है तो उससे अवलोकन कौशल का विकास होता है, और अगर बच्चा कोई चीज़ वर्गीकृत करता है तो उससे वर्गीकरण कौशल का विकास होता है। अगर संवेदनशीलता कौशल का विकास की बात करें तो ये किसी मुद्दे पे हम संवेदनशीलता जब जगाते हैं तो उससे यह हमें विकास इसका होता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर बी सही हो गया, क्योंकि प्रश्न पूछने से बच्चा उत्तर के बारे में सोचता है और बच्चा जब भी सोचेगा तो उसके चिंतन कौशल का विकास होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, शिक्षार्थियों में संज्ञानात्मक कौशल का विकास करने के लिए उन्हें, ऑप्शन है शब्दावली एवं परिभाषाएं रटवानी चाहिए। देखिए पेडागॉजिक क्वेश्चन जब भी हम लोग सॉल्व करते हैं तो वहाँ जो रटने वाली बात होती है वो हमेशा निगेटिव होती है, तो हम लोग इसको ऑप्शन के हिसाब से पहले ही एलिमिनेट कर सकते हैं। तो ये आपका ऑप्शन नंबर पहला ही गलत हो गया। दूसरा है उनमें वास्तविक जीवन की चिंताओं के विषय में समझ उत्पन्न करना चाहिए। तो देखिए जो बच्चा है अगर हम उसको पर्यावरण कौशल के बारे में बता रहे हैं तो उससे क्या होगा, उसके चिंतन में तो विकास होगा ही। उस आगे का ऑप्शन देख लेते हैं, उन्हें प्राकृतिक विभिन्नताओं के विषय में बताना चाहिए।
ये भी सही है। उनमें व्यवहारिक क्रियाएं, उनसे व्यवहारिक क्रियाएं करवानी चाहिए। तो देखिए अगर इन चारों ऑप्शन की बात करें तो सबसे जो बेस्ट ऑप्शन होता है कि क्रिया करवाना है उनसे, तो व्यवहारिक क्रियाएं करवाना चाहिए, ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number five. Question number five हमारा क्या कह रहा है, कक्षा पाँच का पर्यावरण शिक्षक विद्यार्थियों को किसी विषय पर सर्वेक्षण एवं लेखन के लिए प्रोत्साहित करता है, उसका उद्देश्य क्या है। मतलब जो टीचर है वो बच्चों से क्या कर रहा है, सर्वेक्षण करवा रहा है और उस पर लेख लिखवा रहा है, उसका उद्देश्य क्या हो सकता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, शिक्षार्थियों के सामान्य जानकारी का आकलन करना, शिक्षार्थियों में अवलोकन, वर्गीकरण आदि कौशलों का विकास करना, शिक्षार्थियों में न्याय संगत एवं संवेदनशीलता बनाना, चौथा है शिक्षार्थियों को खोजने एवं सीखने के लिए अवसर उपलब्ध कराना। देखिए जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर ए, बी और डी तीनों सही हो सकते हैं, लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन है वो हम लोग ऑप्शन नंबर डी पे टिक करेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग जब भी बच्चों को खोजने और सीखने के लिए जब भी हम लोग अवसर उपलब्ध कराते हैं तो वो आपका ऑप्शन बेस्ट रहता है। इसलिए जब भी ऑप्शन में आप लोग ये देखें कि बच्चों को खोजने के लिए बोल रहा है, सीखने के लिए बोल रहा है और अवसर की बात कर रहा है, तो हमेशा वही ऑप्शन सही होता है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, पर्यावरण शिक्षण में विद्यार्थियों के अनुभव को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। यहाँ नहीं वर्ड है, नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे बच्चे रूठ जाते हैं। ये तो कोई बात नहीं होती है कि बच्चे रूठ जाते हैं। दूसरा ऑप्शन है इससे बच्चों में संप्रेषण कौशल का विकास होता है। तो देखिए बच्चों की अगर नज़रअंदाज कर देंगे उसके अनुभव को तो उस, उसका विकास नहीं हो पाएगा, इसलिए आपका ये भी ऑप्शन गलत है। तीसरा ऑप्शन है इससे बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को बढ़ावा मिलता है। तो अगर बच्चे को आप जो अनुभव होते हैं अगर उसको प्रोत्साहित करेंगे तो बच्चा क्या करेगा, अधिक से अधिक सीखेगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। ऑप्शन नंबर डी में दिया है उपरोक्त सभी। जब हमारा ऑप्शन नंबर पहला ही गलत हो गया है तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी भी अपने आप गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, कौन सी कक्षा में पर्यावरण शिक्षण होती है। तो देखिए बात करते हैं क्लास वन और टू में, क्लास थ्री से फाइव तक, क्लास सिक्स से एट तक, क्लास वन से एट तक। तो हम जानते हैं कि जो पर्यावरण जो शिक्षण का जो बुक होता है वो थ्री से फाइव के बच्चों के लिए होता है। तो पर्यावरण जो शिक्षण होती है वो थ्री से लेकर फाइव तक के बच्चों को के लिए होता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पर्यावरण के मुख्य घटक हैं। हम जानते हैं कि जो पर्यावरण होता है उसके मुख्य दो घटक होते हैं। इस एक को हम लोग कहते हैं जैविक घटक, दूसरे को कहते हैं अजैविक घटक। जो जैविक घटक होता है उसमें जीवित वस्तुएं आती हैं, इसका मतलब जिसके अंदर प्राण है, जैसे मानव हो गया, अपघटन करता हो गया। ये लोग क्या होते हैं, पेड़ पौधे, जंतु हो गए, ये सब जैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। वहीं अगर अजैविक घटक की बात करें तो जल हो गया, पहाड़ हो गया, मिट्टी हो गया, वायु हो गया, ये सब क्या होते हैं, अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। पर्यावरण के मुख्य घटक होते हैं जैविक और अजैविक घटक। क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा कौशल जन्मजात नहीं होता? जब बच्चा जन्म लेता है तो उसके उसके साथ जो जो कौशल होते हैं उसमें से ऐसा कौन सा कौशल है जो नहीं है? हंसना, रोना, बैठना, भाषा सीखना। तो देखिए, जब बच्चा जब भी पैदा होता है तो वह रोना भी जानता है, हंसना भी जानता है और धीरे धीरे वो बैठना भी जान जाता है। लेकिन भाषा जो सीखने की जो प्रक्रिया होती है वो जन्मजात नहीं होती है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर डी सही है। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है? शिक्षार्थियों को वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने योग्य बनाने हेतु आवश्यक है। मतलब अगर जो शिक्षार्थी है वो वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझे, उसके लिए क्या जरूरी है? ऑप्शन देख लेते हैं, उसमें कल्पना परक बनाने एवं पूर्व अनुमान लगाने के कौशल का विकास करना, ये आपका ऑप्शन नंबर वन सही है, क्योंकि बच्चों को कल्पना करने के लिए हमें करना है और पूर्व अनुमान लगाने का जो कौशल है अगर उसको हम लोग विकसित कर दें तो वह भविष्य की चिंताओं से निपट सकता है। इसलिए क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर पहला ही सही हो गया। इलेवन क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अलेवन है, स्थानों, दूरियों और दिशाओं की सापेक्ष स्थिति को समझने की क्षमता है। दिशात्मक कौशल, चित्रण कौशल, स्थितीय कौशल, ग्राफिक कौशल। तो देखिए सापेक्ष स्थिति को समझना है, इसलिए स्थिति कौशल होगा। अगर दिशाओं की बात कर, करता तो दिशात्मक कौशल की हम लोग बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है? evs शिक्षण अधिगम में कक्षा कक्षा में प्राप्त अधिगम को विद्यालय के बाहर जीवन से जोड़ने और इसे समृद्ध बनाने का तात्पर्य है। देखिए जो evs का जो शिक्षण अधिगम होता है उसका मतलब यही होता है कि बच्चों को जो भी सिखाएं उसको बाहरी जीवन से जोड़कर सिखाया जाए। तो ऑप्शन देख लेते हैं, पाठ्य पुस्तकों से बाहर जाना, ये बिल्कुल बात नहीं है। दूसरा ऑप्शन है वैश्विक पर्यावरण मुद्दों और चिंताओं को पाठ्य पुस्तकों से लिंक करना। देखिए ये ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, क्योंकि जब भी हम लोग शिक्षण अधिगम करवाते हैं तो उसका मतलब यही होता है कि जो पढ़ाया गया है वो वैश्विक स्तर पे उसको मुद्दों और चिंताओं को हम लोग लिंक करें। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, evs पाठ्य पुस्तकों में सपेरे पर एक अध्याय है, इसका उद्देश्य बच्चों को जागरूक करना और संवेदनशील बनाना है। जैसा कि हमें पता है कि जो evs होता है, evs जो पाठ्यक्रम है उसमें एक सपेरे नामक अध्याय है। अब देख लेते हैं ऑप्शन कि यह एक अवैध कार्य है, ये बिल्कुल ऑप्शन नहीं होगा आपका, क्योंकि जो सांप पकड़ना है वो अवैध कार्य नहीं है, क्योंकि जो सपेरे होते हैं वो उनकी रोजी रोटी का एक तरीका होता है।
तो ऑप्शन नंबर बी है सपेरों के लिए, क्योंकि बच्चे इन दिनों अक्सर उन्हें नहीं देखते। ये ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। जो सपेरे नामक चैप्टर है उसका मेन उद्देश्य यही है कि बच्चों को सपेरों, जो सपेरे होते हैं उनके जीवन से परिचित कराया जाए, उनको उस पाठ में पढ़ाया जाए कि जो सपेरों का जो जीवन होता है वो कैसा होता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, महिलाएँ पुरुषों की तुलना में कमज़ोर होती हैं, यह एक है। देखिए, महिलाएँ पुरुषों की तुलना में कमज़ोर होती हैं, यह एक रूढ़िवादी विचारधारा है जो सदियों से चली आ रही है। पहले के लोग बोलते थे कि महिलाएँ पुरुषों से कमज़ोर होती हैं और वही चीज़ों को हम लोग आज तक एडॉप्ट करते चले आ रहे हैं। तो यह एक रूढ़िवादी धारणा है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो evs के साथ साथ हिंदी पेडागॉजी और अदर एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, जैसे ये सीटेट दिसंबर 2018 में पूछ चुका है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कक्षा चार की एक शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों से कहा, कुछ वयोवृद्ध लोगों से पूछिए कि जब वे जवान थे तो क्या उन्होंने कुछ ऐसे पौधे देखे थे जो आजकल नहीं दिखाई पड़ते। उपरोक्त प्रश्न के पूछने, पूछे जाने पे निम्नलिखित में से किस कौशल का आकलन करने की संभावना नहीं है। यहाँ नहीं वर्ड पूछा है तो ऑप्शन देख लेते हैं। चर्चा प्रश्न, ऑप्शन बी है पूछना, सी है अभिव्यक्ति, डी है प्रयोग। तो देखिए जो क्वेश्चन आपका है उसका आंसर हो जाएगा डी, ऑप्शन नंबर डी प्रयोग। क्योंकि जब भी हम लोग किसी से पूछेंगे तो हम लोग प्रश्न पूछने के दौरान चर्चा करते हैं कि क्या ऐसा था, क्या ऐसा नहीं था। दूसरा ऑप्शन है पूछना। अगर हम वयोवृद्ध लोगों से पूछेंगे तो ये पूछना भी उनके अंतर्गत आ गया। और अभिव्यक्ति तीसरा ऑप्शन है, इसका मतलब जब भी हम उनसे पूछेंगे तो आकर अपनी शिक्षिका को बताएँगे तो उससे हमारी अभिव्यक्ति होगी, लेकिन इसमें कोई प्रयोग नहीं हो रहा है, इसलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कक्षा तीन की एक शिक्षक ने अपने बच्चों को निम्नलिखित पेड़ पौधों की पत्तियों को विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत करने को कहा, जैसे नींबू, आम, तुलसी, पुदीना, नीम, केला आदि। कुछ विद्यार्थियों ने पत्तियों का वर्गीकरण इस प्रकार किया: दवाओं के गुणों वाली पत्तियाँ और दवाओं के गुण रहित पत्तियाँ। देखिए, एक शिक्षक है, वो अपने बच्चों से कुछ पत्ते दिए हुए हैं, जैसे नींबू, आम, तुलसी, पुदीना, नीम, केले के पत्ते दिए हुए हैं और उन्होंने कहा है कि बच्चों आप इनको वर्गीकृत करो। तो कुछ बच्चे क्या किए हैं कि मेडिसिनल और नॉन मेडिसिनल लीफ को वर्गीकृत किए। जैसे जो तुलसी होती है वो दवाओं के रूप में यूज होता है, जो नीम होता है वो दवाओं के रूप में यूज होता है। तो उन्होंने कुछ बच्चों ने इसको एक कैटेगरी में रख दिया और पुदीना, केला, नींबू, आम इसको एक कैटेगरी में रख दिया। दूसरों बच्चों ने क्या किया है, बड़ी पत्तियाँ और छोटी पत्तियाँ। दूसरे बच्चों ने क्या किया, जो बड़ी पत्तियाँ वाले जो नाम है उनको एक साइड लिख दिया, जो छोटी पत्तियों वाले नाम है उनको एक साइड लिख दिया। तो शिक्षक ने क्या कहा, समूह ए को सही माना।
समूह बी को गलत माना। अब इसने ऐसा क्यों किया? निम्नलिखित में से कौन सा कथन अधिगम प्रतिबिंबित करता है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है, यह क्रियाकलाप पत्तियों से सूचना ग्रहण करने पर केंद्रित है जिसका भिन्न अर्थ लगाया जा सकता है। तो देखिए, ये पत्तियों से सूचना नहीं ग्रहण करना है, यह पत्तियों के वर्गीकृत के बारे वर्गीकरण करने के बारे में है, तो ये ऑप्शन नंबर ए आपका गलत हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा है कि बच्चे बहुत प्रकार का संदर्भों को कक्षा में लेके आते हैं जिनकी सराहना होनी चाहिए। तीसरा है, अपने अनुभव पर निर्भर करते हुए बच्चों ने वर, वर्गीकरण के बहुत से तरीकों का उपयोग कर सकते हैं। चौथा है, वर्गीकरण का कार्य बहुत विस्तृत है और इसका एक ही सही उत्तर होता है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही है क्योंकि वर्गीकरण का कार्य जो है वो बहुत ज़्यादा विस्तृत है। जैसे हम लोग पत्तियों के रंग पे भी उसको विभेदित कर सकते थे, उसके आकार पे भी, उसके गुण के भी आधार पे हम लोग उसको वर्गीकरण कर सकते थे, इसलिए यह कार्य काफ़ी विस्तृत है। इसका एक ही सही उत्तर होता है। अगर हम लोग उसको रंग के आधार पे बांटें तो भी आपका एक ही उत्तर सही होगा, और अगर हम लोग साइज के आधार पर बांटोगे तब भी उसका एक ही उत्तर सही होगा। तो इसलिए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। दिए गए प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए। क्या आपने अपने घर या स्कूल के आसपास जानवर देखे जिनके छोटे बच्चे हैं? अपनी नोटबुक में उनके नाम लिखिए। इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रक्रमण कौशल का आकलन किया गया है? तो देखिए, एक शिक्षिका है अपने बच्चों से पूछ रही है कि क्या आप लोगों ने ऐसे जानवर देखे हैं जिनके छोटे-छोटे बच्चे हैं? तो जब वो पूछ रही है कि देखे हैं तो इसका मतलब वो क्या कर रही है, अवलोकन कौशल का आकलन कर रही है और कह रही है उसके नाम को लिखिए। नाम को लिखने में रिकॉर्डिंग कौशल का होता है, रिकॉर्डिंग मतलब रिकॉर्ड करना, उस कौशल का यूज होता है। इसलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। बच्चों के अवलोकन कौशल और रिकॉर्डिंग कौशल का वो आकलन करना चाहती है, इसलिए बच्चों से ये क्वेश्चन पूछ रही है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा है। कक्षा पाँच की एक शिक्षिका एक एल्यूमिनियम फाइल लेती है और उसे पानी में डाल देती है एवं दिखाती है कि वह ऊपर तैरता है। फिर वह फाइल को मोड़कर जोर से दबाती, निचोड़ती है और फिर पानी में डालती है तथा शिक्षार्थियों को दिखाती है कि वह डूबता है। बाद में वह शिक्षार्थियों के सोचने और कारण देने के लिए कहती है कि ऐसा क्यों हुआ। इस प्रश्न का उत्तर देने में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रमण कौशल का यूज किया जाएगा। तो देखिए, एक शिक्षिका है, वो क्या कर रही है कि पहले एक बॉक्स ली है, उसमें पानी भरा हुआ है, उसमें क्या करती है, एक एल्यूमिनियम का सीट लेती है और उसको डालती है, फिर दिखाती है कि वो तैर रहा है। फिर क्या करती है, वो उस एल्यूमिनियम की सीट को निकालती है और उसको मोड़ देती है, उसको निचोड़ देती है। उसके बाद वो दिखाती है बच्चों की, देखो बच्चों ये क्या हुआ, डूब गया है। तो बच्चों के ये, ये किस कौशल के बारे में जानना चाहती है? तो देख लेते हैं ऑप्शन। पहला है मापन, दूसरा है परिकल्पना, तीसरा है वर्गीकरण, चौथा है अवलोकन। तो देखिए बच्चों को जब वो दिखाती है और क्वेश्चन पूछती है तो बच्चे क्या करते हैं, कल्पना करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ होगा। तो इससे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन में कुछ बच्चे ऑप्शन नंबर डी को भी टिक करेंगे, अवलोकन। अवलोकन कौशल तब होता है जब वह किसी चीज़ को देखा जाता है, तब उसे बोलते हैं अवलोकन कौशल। और जब किसी चीज़ को देखकर उसके बारे में सोचता है इंसान, जब सोचता है तो उसको बोलते हैं परिकल्पना। तो क्वेश्चन नंबर 18 का ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एनसीईआरटी की पर्यावरण अध्ययन की कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक में सुनीता अंतरिक्ष में शीर्षक पाठ स्पेसशिप में अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स के अनुभव का वर्णन करता है। इसे शामिल करने के क्या कारण हो सकते हैं? तो देखिए कक्षा पाँच में एक आपका चैप्टर है सुनीता अंतरिक्ष में, उसको पढ़ाने का मेन कारण क्या है, बच्चों को पढ़ाने का मेन कारण क्या है? ऑप्शन है यह घटना अंतरिक्ष यात्रियों की ज़िंदगी में झांकने का अवसर देती है। देखिए ये बात बिल्कुल ठीक है कि इस घटना से हम लोग जानते हैं कि जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं उनका जीवन कैसा होता है, वो क्या-क्या करते हैं। ऑप्शन नंबर बी देख लेते हैं, यह घटना स्पेसशिप में भौतिक स्थितियों का वर्णन करती है। ये भी आपका ऑप्शन नंबर बी भी सही है, क्योंकि जो स्पेसशिप की जो भौतिक स्थितियां होती हैं, लोग कैसे वहां रहते हैं, किस प्रकार से वह सर्वाइव करते हैं, उसको भी देखने और वर्णन करने का हमें मौका मिलता है। ऑप्शन नंबर थ्री है आपका, यह घटना स्त्री पुरुष लिंग जेंडर रूढ़िवादिता को चुनौती देता है। जैसा हम जानते हैं कि जो लिंग जो रूढ़िवादिता होती है वो ये होती है कि स्त्री ये काम कर सकती है, ये काम नहीं कर सकती है, या तो पुरुष ये काम कर सकते हैं, ये काम नहीं कर सकते हैं। तो इसके भी, इसको भी एक चुनौती देता है, क्योंकि अधिकतर हम लोग जानते हैं कि जो पुरुष होते हैं वही स्पेसशिप में जाते हैं, लेकिन इस चैप्टर में सुनीता नाम की एक लड़की है जो कि अंतरिक्ष में गई हुई है, इसलिए क्या करता है, रूढ़िवादिता को भी चुनौती दे रहा है। तो ऑप्शन नंबर थ्री भी आपका सही है। ऑप्शन नंबर डी है, यह घटना गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा को समझने में मदद करता है। देखिए सुनीता अंतरिक्ष में जो पाठ का जो शीर्षक है वो गुरुत्वाकर्षण के अवधारणा को समझने में हमारी मदद नहीं करता है, क्योंकि उसमें गुरुत्वाकर्षण से रिलेटेड कोई बात नहीं कही गई है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर आपका गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर इसमें है केवल चार, तो ये भी आपका गलत है। बी ऑप्शन में है एक दो तीन, तो बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि नाइनटीन का one two and three option सही है, इस हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सा उद्देश्य संबंधित नहीं है?
तो देखिए यहाँ पे पूछा है नहीं है, इसको ध्यान से हम लोग देखेंगे क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी हम लोग इसको है समझ के पढ़ लेते हैं और उत्तर को गलत लगा देते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन है कि विज्ञान के आधारभूत प्रत्यय और सिद्धांतों को रटकर याद कर लेना। तो देखिए रटकर याद नहीं करना है हमें, हमें पहले बताया है कि जब भी किसी ऑप्शन में रटकर याद करने वाली बात होती है तो वो हमेशा हमेशा निगेटिव इंडिकेट करता है, उसको हम लोग पहले ही निकाल देते हैं। तो यहाँ है नहीं कर, नहीं है तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही हो जाएगा, तो और ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो गया। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कह रहा है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रिया पर आधारित कौशलों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभव के केंद्र बिंदु है। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा कौशल नहीं है? तो यहाँ नहीं पूछा हुआ है। देखिए जब भी हम लोग पर्यावरण के बारे में कुछ पढ़ाते हैं तो उसमें क्या होता है, पूर्वानुमान लगाना हम लोग चाहते हैं, उसमें बच्चों बच्चों में ऐसी समझ हो कि वो बच्चे पूर्वानुमान लगा लें, किसी चीज़ का निष्कर्ष निकाल लें कि ये चीज़ आखिर हो क्यों रही है। और क्या होता है कि अवलोकन करने का जो होता है कि बच्चे के अंदर अवलोकन क्षमता का विकास हो, ये भी आपका ऑप्शन नंबर सी भी सही है। लेकिन जो निर्धारण करना होता है वो नहीं होता, क्योंकि बच्चे पूछताछ करने से सिर्फ उनके कौशल का जो विकास होता है उसमें निर्धारण करने वाली बात नहीं होती है। इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो गया। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। इन सबको हटा देते हैं, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कह रहा है, कक्षा पाँच के अध्यापिका माही चाहती है कि उसके विद्यार्थी आसपास के पौधों का अवलोकन करें। सार्थक अधिगम सीखने के लिए उन्हें बच्चों को क्या करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। तो देखिए एक टीचर है, वो चाहती है कि जो बच्चे हैं वो आसपास के पौधों का अवलोकन करें। इसके लिए उस, इसमें क्या होना चाहिए, यह समझना कि पौधे सजीव होते हैं, यह समझना कि पौधे हमारे लिए उपयोगी होते हैं, अधिकतर पौधों के नाम लिखना, उनकी ऊंचाई, पत्तियों, गंध और उगने के लिए स्थानों में अंतर का अवलोकन करना। तो देखिए ये चारों ऑप्शन आपके सही हैं, लेकिन जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो बे, वो बेस्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि जिस ऑप्शन में अधिक से अधिक चीज़ों को बढ़ाने के लिए होता है उसे ही हम लोग सही करते हैं। जैसे ऊंचाई, पत्तियों का गंध, उगने के लिए स्थान, इसके बीच में अंतर भी करना है, अवलोकन भी करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर फोर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, evs संक्षेपण अर्थ में प्रयुक्त होता है। देखिए जो evs हम लोग पढ़ते हैं, evs उसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है या फिर हम लोग बोल रहे हैं उसका फुल फॉर्म क्या होता है, वो क्या होता है, इसमें क्या होता है, फिफ्टी परसेंट से भी अधिक बच्चे इसका गलत आंसर लगाएंगे। तो आंसर देख लेते हैं, environmental skills, environmental science, environmental sources, environmental studies. आप लोग भी अपने मन में इसका आंसर दीजिए और देखिए इसका आंसर कौन सा सही होता है। तो इसके आंसर की बात करें तो देखिए इसका आंसर जो होगा वो आंसर नंबर डी आपका सही हो जाएगा, क्योंकि जो evs होता है उसका जो फुल फॉर्म होता है वो इन्वायरमेंटल स्टडीज़ होता है, ना कि इन्वायरमेंटल साइंस। बहुत सारे बच्चे इन्वायरमेंटल साइंस लगाएंगे लेकिन इन्वायरमेंटल साइंस नहीं होता है, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ इसका मतलब होता है। तो 23 का ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। देखिए यहाँ पे पूछा है प्राथमिक स्तर पर, तो ऑप्शन है कक्षा कक्ष में होने वाले अधिगम को विद्यालय की बाहर की दुनिया से जोड़ना। तो देखिए ये तो evs का काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाता है कि जो भी विद्यालय में पढ़ाया जाए वो बाहरी दुनिया से जुड़े, तो ये तो आपका यहाँ पूछा है नहीं है, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन नंबर बी क्या कह रहा है, शिक्षक कक्षा कक्षा में बड़े कड़े अनुशासन सुनिश्चित करें। तो हमें कक्षा में कड़े अनुशासन को सुनिश्चित नहीं करना है, क्योंकि जो प्राथमिक स्तर के जो बच्चे होते हैं उनका माइंड काफ़ी सॉफ्ट होता है, तो उनसे हम लोग पोलाइटली बिहेव करेंगे। तो यहाँ पूछा है शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 क्या कह रहा है, कक्षा 5 के पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक के एक पाठ में सर्वेक्षण और लेखन पर एक भाग का मुख्य उद्देश्य है। देखिए पाठ का नाम है जो वो सर्वेक्षण और लेखन है, इसका जो है मुख्य उद्देश्य वो क्या है, तो देख लेते हैं ऑप्शन, शिक्षार्थियों के सामान्य जानकारी का आकलन करना, शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना कि वे चीज़ों को खोजें और सीखें, विषय की आधारभूत अवधारणाओं को सीखने में शिक्षार्थियों की मदद करना, शिक्षार्थियों के व्यवहार व्यवहारिक कौशल में सुधार करना। तो देखिए शिक्षण अधिगम जो होता है, evs का शिक्षण अधिगम का मेन उद्देश्य यही होता है कि बच्चों को अवसर उपलब्ध कराया जाए। जब भी हम लोग ऑप्शन में देखते हैं कि बच्चों को अवसर उपलब्ध कराने की बात हो रही है, बच्चों के जो जीवन में सिखाया गया है, विद्यालय में जो सिखाया गया है उसको बाहरी वातावरण से जोड़ने के लिए ब-, बोला गया है, तो वही ऑप्शन आपका अधिकतर ठीक होता है। तो क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन नंबर बी सबसे अच्छा है, इसलिए हम लोग इसी को टिक करेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। कक्षा फा-, 5 की evs की पाठ्य पुस्तक के किसी पाठ में सोचिए और चर्चा करिए। ये पाठ का नाम है सोचिए और चर्चा करें। भाग में नीचे दिया गया कथन लिखा है, यदि आपके गांव या शहर में एक सप्ताह तक पेट्रोल अथवा डीजल न हो तो क्या होगा। इस कथन का मुख्य उद्देश्य है, देखिए हम डीजल और पेट्रोल नहीं होगा तो फिर हमारा भविष्य कैसा होगा, इसके बारे में बच्चों से पूछा जाता है। तो इसका मुख्य पूछने का उद्देश्य क्या हो सकता है, ऑप्शन देख लेते हैं। छात्रों को तेल के लिए न्याय संगत उपयोग के बारे में संवेदनशील बनाना, छात्रों को पेट्रोल और डीजल के स्रोतों के बारे में मूल्यांकन, वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना।
पेट्रोल और डीजल की कमी के बारे में जागृति उत्पन्न करना। देखिए, पहले ही बताया गया है कि वास्तविक जीवन की जो चिंताएँ हैं उसको सोचने विचारने को अगर हम लोग ऑप्शन में देख रहे हैं तो ऑप्शन वही सही होता है। तो इस हिसाब से आपका 26 का ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं 27 क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्राथमिक स्तर पर evs की पढ़ाई का एक प्रमुख उद्देश्य है। तो जो प्राथमिक स्तर पे होता है, जैसे 3 से लेके 5 तक जो evs का जो पाठ्यक्रम दिया गया है उसका जो मेन उद्देश्य है वो क्या है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, विषय की मूल संकल्पनाओं को गहन समझ विकसित करना। देखिए, गहन समझ विकसित नहीं करना है, छोटे-छोटे बच्चों के अंदर आप गहन समझ विकसित नहीं कर सकते हैं, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा है अगले स्तर के अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। ये भी कोई उद्देश्य नहीं है कि आपको एक क्लास से दूसरे क्लास में बढ़ाने के लिए बच्चों को अध्ययन आप करवाओ, ये भी नहीं हो सकता है। ऑप्शन नंबर तीसरा है कक्षा की पढ़ाई को विद्यार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है कि जो भी हम लोग विद्यालय में जो भी पढ़ाते हैं अगर वो बाहरी जीवन से संबंधित हो रहा है तो वही ऑप्शन आपका सही होता है। तो 27 का आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्राथमिक स्तर की evs की पाठ्यचर्या को शुद्ध विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की संकल्पना को सम्मिलित करके विकसित किया गया है, ऐसा करने का मुख्य कारण क्या है, मुख्य उद्देश्य क्या है। तो देखिए, जो evs होता है, evs के पाठ्यक्रम में हम लोग साइंस और सोशल साइंस को मिलाकर बनाते हैं evs को। तो इसका जो मेन उद्देश्य है वो क्या है, शिक्षार्थी को पर्यावरण को साकल्यवादी ढंग से देखने योग्य बनाना, पढ़ाई के विषय की संख्या को कम करना, विद्यार्थी के बस्ते के बोझ को कम करना, विषय अध्यापकों की आवश्यकता को कम करना। तो देखिए, जो evs होता है उसको साइंस और सोशल साइंस से मिलाकर इसलिए बनाया गया है क्योंकि बच्चे क्या करें, साकल्यवादी ढंग से सोच सकें। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो गया। अगर ऑप्शन नंबर बी की बात करें, पढ़ाई के विषय की संख्या को कम करना, तो ऐसा नहीं है कि दो सब्जेक्ट को मिला के एक सब्जेक्ट बना दिया गया तो उस विषय की संख्या कम हो जाएगी, ये बिल्कुल उद्देश्य नहीं है। तीसरा ऑप्शन है विद्यार्थी के बस्ते को बोझ को कम करना। तो देखिए, अब बच्चे के बस्ते को बोझ नहीं, बोझ, बस्ते के बोझ को नहीं कम करना है। यशपाल समिति की जो सिफारिश थी 1992 में, वो कहता था लर्निंग विदाउट बर्डन, मतलब शिक्षा बिना बोझ के। तो उस बोझ का मतलब ये है कि बस्ते के बोझ से नहीं है, बच्चों को ऐसा पढ़ाया जाए कि बच्चे के ऊपर बोझ ना बने, वो उसका मतलब है। तो ऑप्शन नंबर सी भी आपका गलत हो गया। तो क्वेश्चन नंबर 28 का ऑप्शन नंबर 1 सही है आपका। नेक्स्ट देख लेते हैं 29 क्या कह रहा है, सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है।
यहाँ नहीं है, है तो देख लेते हैं, इसे बच्चों को मुख्य शब्दावली की सही परिभाषा याद कराने योग्य बनाना। देखिए ऑप्शन नंबर पहला ही आपका सही हो गया, क्योंकि हम लोग कभी भी सही परिभाषा को याद करने के लिए नहीं बोलते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। एनसीईआरटी की पाठ्यक्रम पाठ्यपुस्तक में पर्यावरण अध्ययन को उच्च प्राथमिकता और स्थान दिया गया है, क्यों? क्योंकि अधिक संख्या में अभ्यास प्रश्नों को शामिल करने के लिए, विषम की आधारभूत संकल्पनाओं की व्याख्या के लिए, चिंतन और विस्मय के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराने के लिए, तकनीकी शब्दावलियों की सटीक परिभाषा उपलब्ध कराने के लिए। देखिए किसी भी विषय का जो मतलब होता है वो सटीक परिभाषा उपलब्ध कराना नहीं होता, इसलिए ऑप्शन नंबर डी तो आपका ऐसे ही गलत हो गया। ऑप्शन नंबर सी की बात करें तो चिंतन और विस्मय के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना, यहाँ हमें कीवर्ड मिल गया अवसर उपलब्ध कराना, और हमारा यही ऑप्शन भी सही होगा, क्योंकि शिक्षार्थियों को अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध कराना ही एनसीईआरटी का मेन उद्देश्य है, इसलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो गया। तो ये तो था आज का थर्टीन टॉप क्वेश्चन। ऐसे ही हम लोग अलग-अलग श्रृंखलाओं में थर्टी थर्टी क्वेश्चन को कवर करते रहेंगे। वीडियोज़ आपको कैसे लगे हैं ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।